हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं फिल्मी भी मौत के जंग लड़ रहे थे टीवी एक्टर सूरज था पर उन्हें बचाने के लिए उनकी वाइफ ने मांगी बड़ी मनत और मुड़वाया अपना सिर्ख क्या है बुरी खबर आई आपको बताते हैं विल्टीवी एक्टर सूरज था पर यकीनन बहुत लगी इंसान है यकीनन ये बात सूरज ने खुद कही है वही टीवी सीरियल में तो आप सबने बहुत सारे किरदारों को कई सारी हदे बार करते हुए रोमैंटिक अंदाज अपनाते हुए देखा होगा लेकिन एकिनन अब सूरज की वाइफ दीपती ध्यानी ने उनके लिए एक बहुत बड़ा काम कर दिया है दीपती ने अपने बालों को मुड़वा दिया है इसे देखने के बाद सभी बहुत हैरान हो चुके है तरसल सूरज की पत्नी ने एक बड़ी मननत मागी थी पिछले साल सूरज थापर को कुरोना वाइरस ने जकर लिया था जिसकी वज़र से वो आई उसीओ तक भी पहुँच गयते सूरज की हालत बहुत नाजो बताई जा रही थी वो जिंदगी और मौत से लड़ रहे थे पती के ठीक होने की दुआ मांगी दीबती ध्यानी ने साथ ही उन्होंने मननत मांगी थी कि अगर सूरज ठीक होकर घर वापस लोड़ते हैं तो वो दिरुपती बालाजी के मंदिर में अपने बाल दान कर देंगी अब सूरज ठापर बिल्कुल ठीक हो चुके हैं ऐसे में उनकी पतनी दीबती ने अपने बालों को मुड़वा कर अपनी मननत को पूरा कर दिया दीबती ने अपने बाल लोग को इंस्टरग्राम पर शेयर करते हुए लिखा तेरे नाम सूरज ठापर नहीं सूरज ने भी दीबती के ट्रांसफॉरमेशन का वीडियो शेयर किया है उन्होंने काप्शन में लिखा है कि यही प्यार है कोई दुनिया में इतना किसी के लिए नहीं करता है इस बारे में सूरज ठापर ने एक इंटरव्यू में भी बात की उन्होंने कहा कि वो खुद को लखी मानते हैं कि उन्हें दीबती जैसी पार्टनर मिली है जो उनके लिए इस हद तक भी जा सकती है उन्होंने मननत के बारे में सुनकर अपने पहले रियक्शन के बारे में बताया सूरज ने कहा कि मैं लिलावती हॉस्पिटल से घर वापस आया जब उन्होंने मुझे अपने मननत के बारे में बताया महरان था और उन्हें बार बार पूछ रहा था कि उन्हें अपना पूरा सिर्थ मुढवाना होगा मैं इस बात को लेकर बहुत परेशान था लेकिन दीप्ती शुरू से ही इस बात को लेकर काफी ठीक और वो सोच शुकी थी कि उसे क्या करना है उनका कहना था कि उनके लिए मेरे पैरों पर खड़ा होना मेरी प्रास्थ मिक्ता थी उन्होंने कहा कि उनके लिए उनके बालों से ज़्यादा मेरी जिंदगी माइने रखती है सुरुज ने कहा कि एक्टर्स के तौर पर उनका अच्छा देखना बेहत जरूरी होता है दीप्ती चल्दी टीवी पर कमबाक करने वाली है ऐसे में उनके करियर को लेकर वो काफी ज़्यादा टेंशन में थे आला कि उन्हें भरोसा है कि प्रिडूसर्स उनके हिसाब से उन्हें रोल जरूर देंगे उन्होंने कहा कि इमानदारी से कहों तो मुझे नहीं लगता कि मैं कभी ये कर पाऊंगा लेकिन वो मंदिर में मुस्कुराते हुए बैठी थी और भगवान का नाम जब रही थी आनी ने कुछ इस तरह से उन्होंने अपना सिर्म उड़वाया है झाल झाल